Season five episode six start होता है और हमें वॉल्टर, Mike, टॉड सब एक मोटरसाइकिल डिसमेंटल करते हुए दिखते हैं। ये उस बच्चे की मोटरसाइकिल होती है जिसको टॉड ने प्रीवियस एपिसोड में मार दिया था। वो एक बैरल में उस बच्चे को भी मेल्ट कर देते हैं। ये सब हो जाने के बाद टॉड बाहर आता है, जैसे बाहर ही खड़ा हुआ होता है। टॉड उससे कन्वर्सेशन करने की सोचता है और बोलता है कि ऐसा कभी कभी बिजनेस में हो जाता है। तो जैसे उसे पंच करता है और वहाँ से चला जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर, Mike, Jesse और टॉड सब बैठे हुए दिखे हैं। टॉड बीच में बैठा हुआ होता है और उसकी वो इंटरेक्शन कर रहे होते हैं। उसे पूछ रहे होते हैं कि तुमने क्यों उस बच्चे को मार दिया था। टॉड उसकी सफाई में बोल रहा होता है कि मुझे वहाँ कुछ ऑप्शन नहीं लगा, अगर वो बच्चा बचकर चला जाता तो हम सब जेल में जा सकते थे। वो बाइक पर था तो हम मूव करते उससे पहले वो निकल जाता, और अगर उसने किसी से भी बोला होता तो बहुत ही ट्रबल हो सकता था, इसलिए मुझे वहाँ कुछ ऑप्शन नहीं लगा और मैंने उसे मार दिया। अगर फिर से ऐसी सिचुएशन आए तो मैं फिर से यही करूँगा। फिर टॉड को वो बाहर जाने के लिए बोलते हैं। टॉड उन्हें कहता है कि मुझे इस बिज़नेस का लॉन्ग पार्ट बनना है। वो बोलता है कि इस बिज़नेस के लिए जो फोर्सेस लगती है, यानी कि मेरे जो अंकल है उनकी भी बहुत ही पहचान है बहुत सारे चीज़ों में, यानी कि प्रिजन में भी किसी आदमी को तुम्हें मारना होगा तो वो मार सकते हैं, उनकी पूरी एक गैंग है। तो ये बोलकर फिर वो चला जाता है। जैसे बहुत ही गुस्सा होता है और बोलता है कि उन उसने हमारे लिए चॉइस कैसे कर ली, टॉड ने बच्चे को मार दिया इसलिए वो बहुत ही परेशान होता है। फिर वॉल्टर Mike से पूछता है कि क्या उसके अंकल के एक्चुअल में कनेक्शन है, तो Mike बोलता है कि हाँ है, पर हम हमारे लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। फिर वो ऑप्शन डिस्कस कर रहे होते हैं कि टॉड का करना क्या है। फर्स्ट ऑप्शन होता है कि उसको फायर कर दे, अगर फायर कर दिया तो उसे पैसे देने पड़ेंगे चुप रहने के लिए। सेकंड ऑप्शन होता है कि उसे मार दिया जाए, पर जैसी को अभी उसने एक बच्चे को मार मरते हुए देखा है तो ये ऑप्शन उसके लिए तो एक ऑप्शन भी नहीं होता। फिर नेक्स्ट ऑप्शन होता है कि उसको पेरोल पर रखे और जब भी हेल्प लगेगी तब उसकी थोड़ी फार हेल्प हम ले सकते हैं, यानी कि उसे हमें ज़्यादा पे भी नहीं करना पड़ेगा। फिर ये ऑप्शन सभी को ठीक लगता है और वो सब डिसाइड करते हैं। फिर टॉड को Mike बताने जाता है कि तुम ठीक हो, तुम अभी भी हमारी टीम का हिस्सा हो। टॉड को अच्छा लगता है तो Mike फिर उसे धमकी देता है कि अगर तुमने फिर से काम करते हुए गन लाई तो मैं तुम्हें मार दूंगा। नेक्स्ट सीन में हमें कुछ DEA एजेंट्स, इसमें हैंक का पार्टनर भी होता है, वो Mike पर नज़र रख रहे होते हैं। वो हमेशा उस पर सर्विलेंस रख रहे होते हैं। Mike उसकी ग्रैंड डॉटर के साथ पार्क में होता है।
Mike फिर एक चिट्ठी लेता है, उस पर कुछ लिखता है और डस्टबिन के नीचे डाल देता है। वो जाने के बाद DEA एजेंट्स भी ये देखते हैं तो वो उस चिट्ठी में क्या है ये देखने के लिए वहाँ जाते हैं। जब वो चिट्ठी खोलकर देखते हैं तो उस पर फक you लिखा होता है, यानी कि Mike को सब पता था कि ये लोग उस पर सर्विलेंस रख रहे हैं। वॉल्टर ने हैंक के ऑफिस में जो बग फिक्स किया होता है जिससे वो उसकी बातें सब सुन सकते हैं, वो लैपटॉप पर Mike हमेशा सुनता रहता है। DEA कुछ भी मूव कर रही है तो Mike को इन सब का पता होता है। नेक्स्ट सीन में स्काइलर मरी के पास बेबी को देखने के लिए आई हुई होती है। वो कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं, स्काइलर उससे पूछती है कि क्या दोनों कैसे रह रहे हैं, तो मरी बोलती है कि बेबी तो बहुत ही स्वीट है, वॉल्टर जूनियर घर में बहुत ही कम दिखता है। फिर मरी उसे बोलती है कि तुम्हें अब बच्चों को घर लेना ले जाना चाहिए, पर स्काइलर बोलती है कि ये अच्छा आइडिया नहीं है, हम बैड पेरेंट्स हैं, हम इनका ख्याल नहीं रख सकते। तो मरी उनके बोलती है तुम बहुत ही अच्छे पेरेंट्स हो, तुम्हें इतना अपने आप को स्ट्रेस नहीं करना चाहिए। फिर वो उसे बोल देती है कि तुमने जो टेड के साथ किया, तुम्हारा जो अफेयर था, ये हो जाता है, तुम्हें इतना उसका स्ट्रेस नहीं लेना है और तुम इससे बैड पेरेंट नहीं बन जाती। तो स्काइलर को शौक लगता है कि टेड के बारे में इसको कैसे पता। फिर उसे लगता है कि वॉल्टर ने बता दिया होगा, तो इसलिए वो भी हाँ में हाँ मिला देती है। जब वॉल्टर और जेसी कुक करते हैं तब उसके बाद जेसी न्यूज़ देख रहा होता है। तो छोटा लड़का होता है जिसको मार दिया जाता है, उसके पेरेंट्स टीवी पर आए हुए होते हैं। तो जेसी को बहुत ही बुरा लग रहा होता है। वॉल्टर उससे बोलता है कि मुझे भी बहुत बुरा लग रहा है, दो तीन दिनों से मुझे भी नींद नहीं आई, हमारा जो ऑपरेशन चल रहा है वो बहुत ही अच्छा चल रहा है, तो हमें ये कंटिन्यू करना चाहिए, हमें इन सब चीज़ों के बारे में नहीं ज़्यादा सोचना चाहिए। वॉल्टर उसे बताता है कि मैं ये सब क्लीन कर लूँगा और तुम अब घर जाओ, ज़रा रिलैक्स करो। फिर वॉल्टर व्हिसल बजाने लगता है। जेसी ये देखता है और जेसी को रियलाइज़ होता है कि वॉल्टर को अब कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता कौन जिए कौन मरे। रात में जब वॉल्टर सब डिलीवरी करने आता है Mike के पास, उनका जो हेडक्वार्टर है वहाँ, तो वहाँ Mike और जेसी भी होते हैं। वो वॉल्टर से बात करना चाहते हैं। Mike वॉल्टर से बोलता है कि मेरे पीछे DEA है और वो मुझे कंटिन्यूसली मेरा पीछा कर रहे हैं, मैं यहाँ बहुत ही मुश्किल से उन्हें छुड़वा कर आ रहा हूँ। फिर वो वॉल्टर से बोलता है कि अब मैं इस बिज़नेस से बाहर निकल जाना चाहता हूँ, तो इसलिए उसने एक प्लान बनाया होता है। वो बोलता है कि मैं कुछ लोगों को जानता हूँ जो हमारा मेथलामिन बाय कर सकते हैं, हमारे पास बहुत सारा मेथलामिन है जिसकी वर्थ 15 मिलियन डॉलर्स है, तो अगर मैंने मेरा शेयर सेल कर दिया तो मुझे 5 मिलियन डॉलर मिल जाएंगे और इससे मैं अब बाहर निकल सकता हूँ। फिर वॉल्टर बोलता है कि ठीक है, तुम, तुम्हें अगर जाना हो तो तुम जा सकते हो, पर तुम्हारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सब तुम जेसी को सिखा दो। पर जेसी भी बोलता है कि मुझे भी अब बाहर निकल जाना चाहिए इस बिज़नेस से। तो वो दोनों अपना शेयर लेकर जाने वाले होते हैं। सिर्फ वॉल्टर के हिस्से का मेथलमिन उसके पास, वॉल्टर के पास होने वाला होता है। वॉल्टर जेसी को समझाने की कोशिश करता है कि फाइव मिलियन कुछ भी नहीं होता, हम इससे थ्री हंड्रेड मिलियंस बना सकते हैं, तुम ऐसे कुछ भी पेनीज के लिए हमारा ऑपरेशन सेल नहीं कर सकते। नेक्स्ट सीन में जेसी और माइक डेजर्ट में होते हैं। डेजर्ट में वो एक ड्रग बनाने वाले से मिलने वाले होते हैं, उसी को वो मेथलमिन सेल करने वाले होते हैं। तो वो आता है और फिर माइक उसे सब प्राइस वगैरह बताता है। फिर वो ड्रग खरीदने वाला उससे बोलता है कि ये वर्थ इट है, क्योंकि तुम्हारा जो ब्लू स्टफ़ है वो अगर मार्केट से चला गया तो हमें कंपटीशन नहीं बचेगी और इससे हमें बहुत ही फ़ायदा होगा। फिर माइक उसे बताता है कि कंपटीशन तुम्हारी नहीं जाने वाली, हमारा कुकिंग फिर भी चलता रहने वाला है। तो फिर वो माइक को बोलता है कि अगर तुमने मुझे पूरा मेथलमिन नहीं दिया तो मैं ये डील नहीं करने वाला, यानी कि अब वॉल्टर का हिस्सा भी उन्हें चाहिए होता है मेथलमिन का। फिर वॉल्टर की यहाँ जेसी आता है। जेसी उसे समझाने के लिए आया हुआ होता है। जेसी वॉल्टर से बोलता है कि हमने जब स्टार्ट किया था तो हमें बहुत ही कम पैसे लगने वाले थे, तुमने भी कैलकुलेट किया था और तुम्हें सेवन हंड्रेड थाउजेंड ऐसा कुछ तो लगने वाला था, पर अब हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं और फाइव मिलियन कुछ कम नहीं होता। तो वॉल्टर बोलता है कि मुझे एक एम्पायर क्रिएट करना है, मुझे ये छोटा सा बिजनेस नहीं क्रिएट करना। तो जेसी बोलता है कि क्या तुम ड्रग एम्पायर क्रिएट करके खुद से प्राउड रह सकते हो? फिर वॉल्टर उसे एक स्टोरी बताता है। मैं, मेरा फ्रेंड और मेरी गर्लफ्रेंड, हम तीनों ने एक कंपनी स्टार्ट की थी ग्रे मैटर। मेरे, मैंने सब research किया था और बहुत सारा मैंने उसमें वर्क डाला था, पर मैंने कुछ कॉन्फ्लिक्ट हुई इसलिए उस कंपनी के शेयर उन दोनों को बेच दिए। सिर्फ फाइव थाउजेंड डॉलर्स के लिए मैंने उस सब शेयर्स को बेच दिया था। अब मैं रोज़ उस कंपनी के वीकली शेयर्स देखता हूँ कि कितना उसका वर्थ है, तो अब ये बिलियंस में है। तुम इमेजिन नहीं कर सकते कि मुझे कैसा लगता होगा। मैं ये अपॉर्चुनिटी नहीं खो देना चाहता। ये जो ड्रग्स है इसका मैं एम्पायर खड़ा करना चाहता हूँ। फिर स्काइलर वहाँ आती है। वॉल्टर जेसी को डिनर के लिए इनवाइट करता है। जेसी पहले हेसिटेट करता है पर वो उसे रुकने के लिए बोलता है। फिर डिनर टेबल पर सब बैठे हुए होते हैं, पर स्काइलर कुछ भी बात नहीं कर रही होती और बहुत ही ऑकवर्ड वह कन्वर्सेशन होती है। जेसी कन्वर्सेशन करने की ट्राई करता है, जैसे कि बीन्स बहुत ही अच्छे बनाए हैं, पर स्काइलर उसे बोलती है कि ये मैंने बाहर से मंगवाए हैं। इस बहुत ही ऑकवर्ड सीन के बाद स्काइलर वहाँ से जाती है। फिर वॉल्टर जेसी को बोलता है कि मेरे किड्स भी मेरे साथ अब नहीं हैं।
मेरी वाइफ मुझे बोलती है कि मुझे मर जाना चाहिए, वो मेरे कैंसर वापस आने का इंतज़ार कर रही है। ये जो भी है, यानी कि ड्रग्स वगैरह, यही अब मेरा सब कुछ है, यही मेरे पास बचा है जिसके लिए मैं एक्साइटेड हूँ। फिर वॉल्टर उनके हेडक्वार्टर में आता है बीच रात में। वो सब मेथलमीन चुराने वाला होता है, पर वहाँ Mike ऑलरेडी होता है। Mike उसे बोलता है कि मुझे लगा ही था कि तुम ऐसा कुछ करोगे। जब मॉर्निंग होती है तब Mike वॉल्टर को वही बांध देता है और फिर Mike DEA के पास हमें दिखाया गया है। वो सॉल के साथ DEA को मिलने आया हुआ होता है। सॉल DEA को बोलता है कि तुम मेरे क्लाइंट को हरास कर रहे हो। वो उन पर एक स्टे ऑर्डर भी लाने वाला होता है, पर वो स्टे ऑर्डर सिर्फ एक ही दिन के लिए वर्क करेगा। तो ये सब Mike को सॉल गाड़ी में बैठकर बता रहा होता है। तो Mike बोलता है कि एक दिन काफ़ी है, हम जो बिजनेस होने वाला है वो हम कंडक्ट कर लेंगे एक ही दिन में। वॉल्टर को Mike ने वही लॉक कर दिया है, तो अब वॉल्टर को वहाँ से निकलना है। वॉल्टर आइडिया लगा रहा होता है। फिर वहाँ वो एक, एक कॉफ़ी मशीन देखता है। वो उसके पॉट को गिरा देने वाला होता है। जो ग्लास होता है उससे वो कट करने वाला होता है जिससे वो बांध बंधा हुआ होता है। वो एक प्लास्टिक का लॉक होता है, पर वो पॉट बहुत ही दूर गिर जाता है, पर उसके हाथ में वायर आ जाती है। तो वो उस वायर को प्लग करता है और शॉर्ट सर्किट की तरह वो वायर को घिसता है और जो प्लास्टिक होता है उसको मेल्ट कर देता है। फिर वो वहाँ से सब मेथलमीन निकाल लेता है। जब Mike घर पर आता है तो बहुत ही चिढ़ जाता है। वॉल्टर भी उसके ऑफिस में ही होता है, तो वॉल्टर पे वो गन लगाता है। जैसे बोलता है कि रुको, इसके पास बहुत ही बढ़िया आइडिया है जिससे तुम्हें हमें हमारे पैसे भी मिल जाएंगे और वॉल्टर कुक भी करता रहेगा। ये आइडिया हमें इस एपिसोड में नहीं पता चलता है, तो नेक्स्ट एपिसोड में पता चलता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।